Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी के Social Science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 10th बोर्ड के सामाजिक विज्ञान में भूगोल यानी कि Geography का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है कृषि यानी कि agriculture. और आज हम पढ़ने वाले हैं इसका पहला टॉपिक जिसका नाम है कृषि का कृषि के प्रकार यानी कि types of agriculture. तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ पांच स्टेट बोर्ड के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है, mb board, UP board, bihar board, Delhi board और राजस्थान बोर्ड। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। सभी रेडी हैं? शुरू किया जाए? एक बार जल्दी से बोल दो यस मैम, शुरू करो, रेडी हैं। ऑलराइट, सब कुछ क्लियर, इतनी जानकारी क्लियर? चलो भाई आ जाओ। <coughs> टाइप्स ऑफ कृषि, types of agriculture, ठीक है, चलो भाई आ जाओ। कृषि के प्रकार, टाइप्स ऑफ फार्मिंग या agriculture. तो कृषि की दृष्टि से भारत जो है एक महत्वपूर्ण देश है, क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत किस प्रकार का देश है? भारत एक कृषि प्रधान देश है। ऑलराइट, हम आजादी के बाद की बात करें, जब हमारा भारत देश धीरे धीरे विकास कर रहा था, तो सबसे पहले भारत ने कृषि के क्षेत्र में विकास किया। और उस समय लगभग हम बात करें 1972 के दौर की, कब की बात करें? सन 1972 के दौर की बात करें तो 1972 में भारत की जीडीपी में, भारत की जीडीपी यानी कि भारत के सकल घरेलू उत्पाद में, भारत की जीडीपी में जो है किसका, कृषि का योगदान सबसे ज्यादा था। कृषि का योगदान सबसे ज्यादा था। तो कृषि किस प्रकार का क्षेत्र है? कृषि किस प्रकार का क्षेत्र है, कौन बताएगा? बताइए भाई, कृषि किस प्रकार का क्षेत्र है? भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो कृषि किस प्रकार का क्षेत्र? प्राथमिक क्षेत्र। यानी कि 1972 के दौर में भारत की अर्थव्यवस्था में, भारत के सकल घरेलू उत्पाद में, जीडीपी में सबसे ज्यादा योगदान था अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि का। ऑलराइट, इतनी बात हो गई क्लियर।
तो कृषि की दृष्टि से भारत एक महत्वपूर्ण देश है जहां की दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी हुई है। कितनी? दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी हुई है। यानी कि भारत की अधिकांश जनसंख्या अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में रोजगार में लगी हुई है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर है? हाँ जी। और भारत की जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, गांव की बात करें, भारत के ग्रामों की बात करें, तो भारत के गांव की अधिकांश जनसंख्या कृषि कार्य को ही करती है, उसी में उसी को अपने रोजगार का माध्यम बनाती है। ये तो बेसिक सी बात हो गई। अब क्या है, प्रकारों की बात करें जो कि आज का टॉपिक है, तो भारत के विभिन्न भागों में अनेक प्रकार के कृषि तंत्र अपनाए गए हैं। कौन कौन से? जैसे कि हम पहली बात करें प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, ठीक है। पहला प्रकार क्या है? प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। अब इसमें क्या होता है, यह कर्तन दहन प्रणाली होती है, ठीक है, कर्तन दहन प्रणाली। अब जैसे कि कर्तन दहन प्रणाली का मतलब यहां पर यह आ जाता है कि खेती को करना है, ठीक है, उतना करना है जितने में गुजारा हो पाता है किसी भी व्यक्ति का। तो प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, जीविका निर्वाह शब्द को समझना, वहीं से कनेक्टिविटी बैठती है कर्तन दहन प्रणाली की। जीविका निर्वाह का क्या मतलब है? उतना कि जितने में हमारा जीवन चल जाए, ठीक है, उतना जितने में हमारा पेट भर जाए और हमारी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाए, उसे हम कहते हैं प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, जिसे कर्तन दहन प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है। अब इस प्रकार की कृषि कैसे होती है? इसमें भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों जैसे लकड़ी के हल, इसमें क्या होता है, भूमि का छोटा सा टुकड़ा होता है, बहुत ज्यादा भूमि नहीं होती। सीधी सी बात है, जीविका निर्वाह कृषि है तो भूमि बहुत ज्यादा नहीं होगी, उतनी ही भूमि होगी जितने में अनाज आ, उतना उगाया जा सके जिससे आपका परिवार चल सके। ऑलराइट, तो इसमें क्या होता है, भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों, अब आदिम कृषि औजारों का मतलब क्या होता है, यानी कि जो पुराने कृषि औजार हैं, आधुनिक नहीं, पुराने कृषि औजार, ठीक है, जैसे कि लकड़ी के हल, डाओ, लकड़ी का हल तो भाई सभी ने देखा होगा। अब ये डाओ क्या होता है, डाओ जो है ऐसे चांद के आकार का, आप ऐसे समझ लो चांद के आकार का एक औजार होता है जिससे छीलने का काम किया जाता है। जैसे फसल में या किसी पेड़ में कुछ गांठ वगैरह है, उसको छीलने का काम उससे किया जाता है ताकि अनावश्यक चीजें उससे हटाई जा सके। तो लकड़ी के हल, डाओ और खुदाई करने वाली छड़ी तथा परिवार अथवा समुदाय श्रम की सहायता से की जाती है। यानी कि इस कृषि में बाहरी व्यक्तियों को शामिल नहीं किया जाता। अब छोटी सी भूमि है, भूमि का टुकड़ा बहुत बड़ा नहीं है, परिवार के लिए ही खेती करी जा रही है, परिवार के पालन पोषण के लिए, स्वयं के लिए खेती करी जा रही है, तो बाहर से कोई मजदूर कैसे बुला सकता है?
बताओ भाई, बाहर से मजदूर बुलाने की एक तो आवश्यकता नहीं है, और अगर बाहर से मजदूर बुला के आप खेती का काम करवाते हो तो आपके लिए क्या बचेगा फिर? तो जो प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि है वो किस प्रकार से करी जाती है? वो करी जाती है परिवार के सदस्यों के द्वारा ही या समुदाय के सदस्यों के द्वारा आपस में ही करी जाती है। ऑल राइट, ये प्राचीन तरीके से करी जाती है, प्राचीन कृषि औजारों की सहायता से करी जाती है। और क्या बात है, सबसे पहली बात क्या सीखी थी इसमें, क्या सीखी थी? उतना ही उत्पादन किया जाता है जितना जरूरी होता है। ऑल राइट, तो इस प्रकार की कृषि प्रायः मानसून, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और फसल उगाने के लिए अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर निर्भर करती है। अब छोटी सी भूमि में कृषि की जा रही है, परिवार के व्यक्ति कर रहे हैं, स्वयं के उत्पादन के लिए कर रहे हैं, पुराने कृषि औजारों का प्रयोग कर रहे हैं, तो क्या होगा? क्या वो बाहरी तत्वों पर डिपेंड रहेंगे कि सिंचाई के अलग से वो साधन खोजेंगे या फिर अलग से बाजार जाके उर्वरक को खरीदेंगे? नहीं, ठीक है, एकदम देसी तरीके से ये खेती करी जाती है, पूरा प्रकृति पर निर्भर होकर ये खेती करी जाती है। जब मानसून होगा तभी इस प्रकार की खेती करी जाएगी, यानी कि पानी की पूर्ति के लिए, सिंचाई के लिए किस पर डिपेंड होते हैं? मानसून पर, वर्षा पर, ठीक है। मृदा की प्राकृतिक उर्वरता, यानी कि जो मिट्टी है, मृदा मतलब मिट्टी, मिट्टी की जो नेचुरल फर्टिलिटी है, ठीक है, उसमें जो नेचुरली पोषण पदार्थ पाए जाते हैं मिट्टी में, उसी पर डिपेंड होकर कृषि करते हैं। और फसल उगाने के लिए अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता, यानी कि कब बारिश होगी, कब कितना टेम्परेचर होगा, ठीक है, पूर्ण रूप से इस प्रकार की कृषि यानी कि प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि किस पर की जाती है? प्रकृति पर निर्भर होकर ही करी जाती है। ऑलराइट, तो ये हो गया पहला प्रकार, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। ऑलराइट, चलिए चलें फिर आगे। क्लियर है यहां तक की बात? अब क्या है? गहन जीविका कृषि। दूसरा प्रकार क्या है? गहन जीविका कृषि। देख लेते हैं, इसको भी समझ लेते हैं। हाँ, तो इस प्रकार की कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहां भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है। पहला पॉइंट क्या बनता है? गहन जीविका कृषि, यानी जहां जनसंख्या ज्यादा होती है, जहां जनसंख्या का पालन ज्यादा करना है, ज्यादा जनसंख्या का पालन करना है, उन क्षेत्रों पर ये इस प्रकार की कृषि करी जाती है। ठीक है, ज्यादा जनसंख्या का मतलब क्या है? ज्यादा जनसंख्या का मतलब यह है कि ज्यादा अनाज का उत्पादन करना पड़ेगा, इसलिए तो इसे गहन जीविका कृषि कहा गया है। ज्यादा जनसंख्या मतलब ज्यादा उत्पादन, सीधी सी बात है, जितने लोग हैं उतने व्यक्तियों के लिए खाने के लिए अनाज उगाया, उगाना ही पड़ेगा। क्लियर? तो यह श्रम गहन खेती है। किस प्रकार की खेती है? यह श्रम गहन खेती है जहां अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का प्रयोग होता है।
ठीक है, अब भूमि तो उतनी ही है भाई साहब, ठीक है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, जनसंख्या बढ़ने के हिसाब से क्या खेत का क्षेत्रफल बढ़ जाता है? नहीं बढ़ता ना, लिमिट तो उतनी ही है उस जमीन की, लेकिन उसी जमीन में ज्यादा उत्पादन कैसे किया जाए? बढ़ती हुई जनसंख्या के हिसाब से उसी जमीन पर ज्यादा उत्पादन कैसे किया जाएगा? जब हम जैव रासायनिक निवेशों का प्रयोग करेंगे, जैव रासायनिक चीजों में इन्वेस्टमेंट करेंगे, केमिकल फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, इनका उपयोग करेंगे और सिंचाई के लिए सिर्फ मानसून पर डिपेंड नहीं रह सकते, इसके लिए सिंचाई के अन्य साधनों का प्रयोग भी हमें करना होगा। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात। तो गहन जीविका कृषि कब करी जाती है, कहाँ करी जाती है? जिस भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है, जहां ज्यादा जनसंख्या होती है, ज्यादा जनसंख्या होने के कारण वहां कृषि कार्य ज्यादा करना पड़ता है, उत्पादन ज्यादा करना पड़ता है, जिसमें हमें केमिकल फर्टिलाइजर्स का उपयोग करना पड़ता है, सिंचाई के नए साधनों का उपयोग करना पड़ता है। ऑलराइट, क्लियर है बात। फिर क्या है, तीसरा प्रकार है वाणिज्यिक कृषि का। तीसरा प्रकार है वाणिज्यिक कृषि। अब ये वाणिज्यिक कृषि क्या होती है? तो इस प्रकार की कृषि के मुख्य लक्षण आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीज, आधुनिक तरीके से इन्वेस्टमेंट करा जाएगा। कैसे? अधिक पैदावार देने वाले बीजों का प्रयोग, यानी कि एच वाई वी सीड्स का प्रयोग हमें करना होगा। अब ये एच वाई वी सीड्स क्या होते हैं? हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स, हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स यानी कि उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग करना होगा जिनसे पैदावार ज्यादा होती है, ठीक है। और रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग करना होगा, कीटनाशकों का प्रयोग करना होगा। इनसे क्या होगा? इन सब के प्रयोग से हमें ज्यादा पैदावार प्राप्त होगी, ज्यादा फसल का उत्पादन होगा। अब वाणिज्यिक कृषि है, वाणिज्यिक कृषि का मतलब क्या हुआ? यानी कि <coughs> जो कृषि व्यापार के लिए करी जाए, यानी कि जितना लोगों के लिए जरूरी है। एक किसान की अगर हम बात करें, एक किसान के पास मान लो कि 8 से 10 एकड़ का एक खेत है। अब 8 से 10 एकड़ में काफी ज्यादा मात्रा में अनाज उगाया जा सकता है, बोलो उगाया जा सकता है ना, ठीक है। तो आ, अब उतना उत्पादन तो हो गई उतने उसके खेत में कि जितना उसके परिवार के लिए हो, साथ ही साथ एक्स्ट्रा प्रोडक्शन भी होगा क्योंकि खेत की साइज बड़ी है और अधिक पैदावार करने के लिए उसने केमिकल फर्टिलाइजर्स का भी उपयोग किया है, पेस्टिसाइड्स का भी उपयोग किया है, सिंचाई के आधुनिक साधनों का भी प्रयोग किया है, तो पैदावार ज्यादा होगी। यानी कि स्वयं और उसके परिवार के उपयोग के अलावा भी अधिक उत्पादन होगा, जिसे हम अधिशेष उत्पादन कहते हैं, यानी कि एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होगा। उसको वो क्या करेगा, उस फसल को बाजार में जाके, मंडी में जाके बेच देगा। तो वो किस प्रकार की फसल हुई? व्यापारिक कृषि। तो व्यापारिक कृषि के लिए हमें आधुनिक तरीके से इन्वेस्टमेंट करने की <coughs> जरूरत होती है ताकि ज्यादा से ज्यादा उत्पादन किया जा सके। तो उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग, कीटनाशक का प्रयोग और उर्वरकों का प्रयोग करके खेती में उत्पादन को बढ़ाया जाता है, फिर उसका व्यापार किया जाता है, जिसे हम व्यापारिक कृषि के नाम से जानते हैं। ऑलराइट, चलिए, तो ये हो गए अपने कृषि के तीन प्रकार तो हो चुके हैं। अब है रोपण कृषि। रोपण कृषि एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि ही है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें खेती में लंबे चौड़े क्षेत्र में एकल फसल बोई जाती है, ठीक है, सिर्फ एक प्रकार की फसल बोई जाती है, ठीक है। तो पहले क्या किया जाता है, फसल लंबी लंबी कतारें बनाई जाती हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो ये आपका खेत का एरिया है, ठीक। अब इसमें क्या किया गया, इस प्रकार की लंबी लंबी कतारें बनाई गई, ऐसी इस प्रकार की लाइन बनाई गई, आपने देखी होगी खेतों में, ठीक है। अब इन कतारों में ही पौधों को रोपा जाता है, ठीक है, पौधों को रोपा जाता है और फसल का उत्पादन किया जाता है। तो इसे कहा जाता है रोपण कृषि। और रोपण कृषि मुख्य रूप से किस प्रकार की कृषि होती है? रोपण कृषि जो है मुख्य रूप से व्यापारिक कृषि होती है। जैसे कि चाय कॉफी के पौधों की हम बात करें, ये सब किसके उदाहरण होते हैं? ये सब व्यापारिक कृषि या रोपण कृषि के ही उदाहरण होते हैं। क्लियर है? अब आप चाय कॉफी की थोड़ा सा लॉजिक लगाएं कि एक किसान क्या सिर्फ स्वयं के उत्पादन के लिए चाय उगाएगा? आपका परिवार एक साल में कितनी चाय पी पाता होगा? बहुत ही कम। और उसमें भी परिवार के ऐसा जरूरी नहीं कि सभी सदस्य चाय पीते ही हों, ठीक है। तो अब अगर किसी के यहाँ चाय कॉफी की खेती हो रही है तो सीधी सी बात है कि बिजनेस के लिए हो रही, व्यापार के लिए हो रही है। क्लियर है बात? चलिए, तो रोपण कृषि किस प्रकार का उदाहरण होती है? वाणिज्यिक कृषि होती है। और इसमें खेती में लंबे चौड़े क्षेत्र में एकल फसल बोई जा रही, एक प्रकार की फसल। एकल फसल का मतलब क्या है? एक प्रकार की फसल, कि सिर्फ अगर चाय बोई गई तो चाय की ही फसल बोई जाएगी, ठीक है, ये बात क्लियर। और इस तरीके से कतारों में खेती करी जाती है। ऑलराइट, चलिए, तो ये बात हो गई रोपण कृषि की। और इस प्रकार आज के सेशन में हमने कृषि के विभिन्न प्रकारों को जाना। अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दें, आपके हर एक सवाल का आंसर दिया जाएगा। मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में इस चैप्टर के अगले टॉपिक के साथ। तो नोटिफिकेशन बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर दें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होता है तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारे सेशन को तुरंत ज्वाइन कर पाएं। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स, नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है।
वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। कई सारे स्पेशल कोर्सेज हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.